मूवीज़ तो पैशन है मेरा वहाँ पे काम करना। जो जितनी मेहनत करता है ना अल्लाह पाक उसको उतना ही सिला देता है। जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। पश्तो मूवीज़ के ऑलमोस्ट जितने गाने गाने होते हैं वो बड़ी अच्छी लोकेशंस पे होते हैं। एक लोगों के माइंड में है कि पश्तो फ़िल्में पता नहीं कैसी होती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो पंजाबी हमारी मूवीज़ हैं वो भी बहाल होनी चाहिए, एक अच्छा स्क्रिप्ट होना चाहिए, एक चेंज होना चाहिए कि जो आवाम हमसे नाराज़ है, जो पंजाबी हमारी ऑडियंस है वो दोबारा सिनेमाज़ में वापस आए। अब बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। आ, मेरा उनसे यही कहना है कि अपने काम में बेहतरी लाएं, किसी एक पे डिपेंड ना करें। जो न्यू कमर्स हैं उनको चांस दें कि थिएटर आपको पता है रात का काम है, शूटिंग डे में करनी पड़ती है, तो जो पहला दिन है वो जागते हुए करते हैं फिर, और अजीब अजीब सी लोकेशंस होती हैं, पहाड़ों के ऊपर जाना पड़ता है। तो आती हूँ मैं और अरबाज साहब, हम लोग सॉन्ग शूट कर रहे थे, तो हम बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे थे, तो आ, मैं भाग के उनके पास आती हूँ, आगे खाई थी, तो मैं भाग रही हूँ तो मेरी ब्रेक नहीं लगी, मैं खाई में जाने लगी थी, तो उन्होंने मुझे पीछे से पकड़ लिया, क्योंकि अगर वो मुझे ना पकड़ते तो मैं खाई में गई थी।
अगर एक तरफ फिल्म इफ्तिखार ठाकुर की और दूसरी तरफ ज़फ़री खान की हो तो आप किसकी फिल्म करना पसंद करेंगे?
मैं नासिर चिन्योटी की।
एक तरफ हो जी हम ये कहते हैं कि नायाब खान हो और दूसरी तरफ हो महक नूर, तो किसके साथ काम करेंगे?
डेफिनेटली देखिए जी, महक नूर के साथ काम करूंगी और महक की और मेरी जोड़ी जो है वो बहुत आवाम ने पसंद की। हम आ वो एक लेबल, एक वल्गैरिटी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छे फ़नकार भी हैं, मेहनत करने वाले भी हैं, सबको एक जैसा ना समझें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान प्रिंस और आप देख रहे हैं InnerPakistan. नाज़रीन, आज हमारे साथ थिएटर इंडस्ट्री और पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की खूबसूरत अदाकारा, खूबसूरत परफॉर्मर feroza ali मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे उनके फिल्मी करियर के हवाले से और पाकिस्तान स्टेज इंडस्ट्री की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम अस्सलाम।
फ़िरोज़ा, कैसी हैं?
मैं ठीक हूँ, आप?
आफ्टर अ लॉन्ग टाइम,
काफ़ी <laughs> ज़्यादा, काफ़ी अर्सा हो गया तो।
क्या कहेंगे अपने फिल्मी करियर के हवाले से? आजकल तो माशाल्लाह सोशल मीडिया खोलें तो आपकी फ़िल्मों के पोस्टर्स और तसावीर बहुत ज़्यादा मिकदार में आ जाते हैं सामने। क्या कहेंगी, कैसे चल रहे हैं शब रोज़?
जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है और बड़ा अच्छा लगता है। मतलब आप अगर सोशल मीडिया पे इन हैं, क्योंकि आजकल दौर ही सोशल मीडिया का है, तो अच्छा लगता है। मूवीज़ तो पैशन है मेरा, वहाँ पे काम करना, अच्छा काम करना, और जो मेरे अंदर की फ़नकार है उसको वो मुझे मौका मिलता है कि मैं दिखाऊं कि मैं भी अच्छी आर्टिस्ट हूँ, तो अच्छा लगता है फ़िल्में करना। और
feroza ali पश्तो फ़िल्मों में आई और उसके बाद उन्होंने बड़ी बड़ी जो पश्तो फ़िल्मों की हीरोइंस थी उनको टक्कर दी और बिलाखिर फ़िरोज़ा नगीने की तरह वो जो है वो ख़ुद छा गई हैं और वो घरों में बैठ गई हैं। ये एक्सपीरियंस कैसा रहा है?
<laughs> नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखें जी, जो जितनी मेहनत करता है ना अल्लाह पाक उसको उतना ही सिला देता है। आप जितनी जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। तो मुझे तो अपने काम से इश्क है, मैं अपना जो काम है वो बहुत सिंसेरिटी के साथ करती हूँ, तो इसलिए शायद अल्लाह पाक ने बरकत डाल दी उसमें।
अरबाज़ ख़ान का और आपका एक पश्तो फिल्म थी, उसका गाना अक्सबंद हुआ बाग़ जिन्ना में, ठीक है, उसमें मुख्तलिफ सेट भी लगाए गए और जो नेचुरल ब्यूटी थी बाग़ जिन्ना की उसको भी खूबसूरत अंदाज में अक्सबंद किया गया।
जी।
उस एक्सपीरियंस के हवाले से, उस गाने के हवाले से, उसकी शायरी के हवाले से, वो भी हमारे नाज़रीन के साथ थोड़ा अपना एक्सपीरियंस शेयर।
देखें जी, पश्तो मूवीज़ के ऑलमोस्ट जितने गाने गाने होते हैं वो बड़ी अच्छी लोकेशंस पे होते हैं, जो ओरिजिनल होती हैं, नेचुरल। जैसे हम नॉर्दर्न एरियाज़ में जाते हैं तो एक लोगों के माइंड में है कि पश्तो फ़िल्में पता नहीं कैसी होती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। एचडी मूवीज़ होती हैं और फैमिली मूवी होती है, बड़ी अच्छी और अच्छा काम कर रहे हैं वो।
शाहिद उस्मान साहब डायरेक्टर थे उस मूवी के, उससे पहले भी उन्होंने कुछ मूवीज़ ऐसी बनाई हैं कि जो कह लें कि इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के लिए होनी चाहिए थी, लेकिन अफसोस के इलाकाई होने की वजह से वहाँ तक नहीं पहुँच पाई। तो और भी दीगर हमारे जो फ़नकार हैं उनकी भी मूवीज़ आ रही हैं और वाहद पश्तो मूवीज़ थी जिसने जब पाकिस्तान में कोई फ़िल्म नहीं बन रही थी तो उन्होंने फ़िल्म इंडस्ट्री को ज़िंदा रखा। तो फ्यूचर क्या देख रही हैं पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री?
देखें जी, अगर सब अच्छी कोशिश करें, देखिए पश्तो तो चल ही रही हैं और मैं समझती हूँ कि जो पंजाबी हमारी मूवीज़ हैं वो भी बहाल होनी चाहिए, एक अच्छा स्क्रिप्ट होना चाहिए, एक चेंज होना चाहिए कि जो आवाम हमसे नाराज़ है, जो पंजाबी हमारी ऑडियंस है, वो दोबारा सिनेमाज़ में वापस आए। तो जो कराची वाले हैं वो वो भी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह आप पॉजिटिव सोचें तो पॉजिटिव ही होगा, तो फ्यूचर कुछ अच्छा नज़र आ।
क्या पैगाम देंगी उन डायरेक्टर्स को, उन फनकारों को जो आज भी साल 2023 जदीद टेक्नोलॉजी का साल हम जिसको कहें, अवाम कहाँ से कहाँ पहुँच गई और हम अभी तक स्टूडियो से बाहर नहीं निकल रहे कि बाहर जाके खूबसूरत लोकेशंस पर अपनी पंजाबी फ़िल्में बनाएं। हम आज भी स्टूडियो का फ्लोर किराए पे लेते हैं और वहीं पे ही सेट लगा के तो फिल्म बनाना शुरू कर देते हैं और फिर ये तवक्को भी करते हैं कि लोग पंद्रह सौ का टिकट ख़रीद कर देखने आए। तो क्या ऐसा पॉसिबल है?
नहीं, ऐसा
अवाम को मज़ीद बेवकूफ़ बनाया जा सकता है इस तरह के हथकंडों से?
नहीं नहीं, अब बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। आ, मेरा उनसे यही कहना है कि अपने काम में बेहतरी लाएं, किसी एक पे डिपेंड ना करें, जो न्यू कमर्स हैं उनको चांस दें, क्योंकि जो न्यू टैलेंट है माशाअल्लाह हमारे मुल्क में वो बहुत ही अच्छा और बेहतरीन टैलेंट है। तो किसी एक पे डिपेंड ना करें, नई टेक्नोलॉजी यूज़ करें, तो अगर आप कोशिश करेंगे तो फिल्म इंडस्ट्री डेफिनेटली बहाल रहेगी।
आपने थिएटर से काम का आगाज़ किया अपने शोबिज़ करियर का और उसके बाद फ़िल्मों में काम किया। कितनी मुश्किल आती है जब नॉर्दर्न एरियाज़ में जाती हैं फ़िल्म की शूटिंग करने के लिए और रूटीन जो है बिल्कुल थिएटर के मुताबिक उसके उल्ट होती है, बरक्स होती है, तो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि सुबह जल्दी उठना है, नाश्ता करना है, फिर सेट पे पहुंचना है और सारा, और वहाँ पे किन डिफ़िकल्टीज़ का सामना होता है, वो भी ज़रा बताएं।
बिल्कुल, बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फ़र्स्ट डे जो हमारा शूट का होता है वो हम जागते हुए करते हैं, क्योंकि वो रूटीन ऐसी होती है। थिएटर आपको पता है रात का काम है, शूटिंग डे में करनी पड़ती है, तो जो पहला दिन है वो जागते हुए करते हैं। फिर वो जब पैकअप होता है तो फिर शाम को होश नहीं होती कि हम कहाँ पे हैं, तो वो ऑटोमेटिकली रूटीन सेट हो जाती है। बस एक दिन मसला होता है।
क्योंकि पहाड़ी इलाका जाते हैं जहाँ पर गानों की अक्सबंदी होती है, तो वहाँ का दिलचस्प वाक़या जो आपके साथ पेश आया हो फिल्म के सेट पे, जो अपने नाजरीन के साथ, अपने फैंस के साथ शेयर करना चाहें।
बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं और अजीब अजीब सी लोकेशंस होती हैं, पहाड़ों के ऊपर जाना पड़ता है। तो एक वाक़या मैं सुनाती हूँ। मैं और अरबाज साहब हम लोग सॉन्ग शूट कर रहे थे, तो हम बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे थे। तो अ, मैं भाग के उनके पास आती हूँ, आगे खाई थी, तो मैं भाग रही हूँ तो मेरी ब्रेक नहीं लगी, मैं खाई में जाने लगी थी, तो उन्होंने मुझे पीछे से पकड़ लिया। तो सेट पे दो तीन मिनट के लिए खामोशी हो गई। अगर वो मुझे ना पकड़ते तो मैं खाई में गई थी।
आज हम feroza ali की रूह की फिर कर रहे होते हैं इंटरव्यू।
हाँ, रुक इंटरव्यू नहीं, दुआ कर रहे होते मेरे लिए।
क्या कहेंगे थिएटर इंडस्ट्री की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से? बेहतरी आ रही है, थिएटर सील भी हुए, कुछ फनकार भी बैन हुए, लेकिन अब काम में बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं फनकार भी, प्रोड्यूसर्स।
जी अल्हम्दुलिल्लाह। देखें ये एक अच्छा अच्छाई हुई है सबके लिए कि उन्होंने एक्शन लिया है, तो बहुत सारी हमारी जो फीमेल मेल जितने आर्टिस्ट हैं सब अब दिलो जान से मेहनत कर रहे हैं कि जी अब हमने एक चेंज करना है। एक जो लेबल लगा हुआ है ना थिएटर पे, वो था भी खैर, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अब सब मिलके कोशिश कर रहे हैं कि इसको हटाया जाए और एक अपनी आवाम को एक साफ़ सुथरा अच्छा काम दिखाया जाए।
हीरा पन्ना आपके करियर का कह लें कि हम ये कहेंगे कि एक टर्निंग पॉइंट, ठीक है, जिसने एक मरतबा फिर ये साबित किया कि feroza ali एक मंझी हुई फनकारा हैं, परफॉर्मर हैं, डायरेक्टर प्रोड्यूसर उसके कैसर सनाउल्लाह साहब थे, हमारे बड़े करीबी दोस्त हैं, भाई हैं। वो ड्रामे का एक्सपीरियंस कैसा रहा? रूटीन से, कमर्शियलिज्म से हट के आपने वो ड्रामा किया और एक एक चीज़ का ख्याल रखा जा रहा है, एक एक फुटवर्क का ख्याल रखा जा रहा है, स्क्रिप्ट का ख्याल रखा जा रहा है, परफॉर्मेंस का ख्याल रखा जा रहा है।
देखिए सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ कैसर सनाउल्लाह की, जिन्होंने डिपेंड किया, मुझ पर एतमाद किया कि ये निभा सकती है। तो फिर मैंने भरपूर कोशिश की कि जो उनके दिलो दिमाग में था वो मैं अपनी आवाम को दिखाऊं कि मैं भी अच्छा कर सकती हूँ। और बहुत ही बेहतरीन ड्रामा था वो, मेरी ज़िंदगी का, आ, मेरे करियर का सबसे यादगार काम था वो जो मैंने हीरा और पन्ना में किया।
और इसके बाद कौन सा धमाका करने जा रही हैं? ऐसा कुछ कोई प्रोजेक्ट जो चल रहा हो, कुछ इस तरह से?
देखें बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन वो मैं रिवील नहीं करूँगी, वो सरप्राइज़ है मेरी आवाम के लिए, तो आहिस्ता आहिस्ता उनको पता चलता रहेगा।
इंडियन पंजाबी फिल्मों में हमारे बहुत से फनकार गए काम कर रहे हैं, अगर feroza ali को चांस मिले तो feroza ali काम करेंगी, और अगर काम करेंगी तो कौन से फनकारों के साथ काम करना चाहिए?
डेफिनेटली मैं काम करूँगी, अपने पाकिस्तान को प्रेजेंट करूँगी वहाँ पे, तो देखें जी, फ़नकार कोई भी हो, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, बस अच्छा काम हो जिससे मेरे पाकिस्तान की आ, कह लें कि इज़्ज़त हो, हमारे जो फ़नकार बरादरी हैं उनको एक फ़ख्र हो कि किसी ने अच्छा काम किया है, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूँगी अगर मुझे ऑफ़र हो।
अगर एक तरफ फिल्म इफ्तिखार ठाकुर की और दूसरी तरफ ज़फ़री खान की हो तो आप किसकी फिल्म करना पसंद करेंगे?
मैं नासिर चिन्योटी की। <laughs> मैं चिन्योटी साहब की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और बहुत अच्छा काम करते हैं, तो मैं उनके साथ काम करूँगी।
एक तरफ हो जी हम ये कहते हैं कि नायाब खान हो और दूसरी तरफ हो महक नूर, तो किसके साथ काम करेंगे?
डेफिनेटली देखिए जी, महक नूर के साथ काम करूँगी और महक की और मेरी जोड़ी जो है वो बहुत आवाम ने पसंद की। हम अरसा दराज के बाद शालीमार में अब काफ़ी अरसे के बाद हम दोनों ने काम किया तो ऑडियंस का इतना अच्छा रिस्पांस था, मैं आपको बता नहीं सकती।
शालीमार में नया ड्रामा आपका शुरू हो रहा है प्यार दी हथकड़ी, तो इसमें feroza ali को प्यार दी हथकड़ी कौन लगा रहा है? कौन होगा वो हीरो, कौन होगा वो खुशनसीब जो प्यार दी हथकड़ी लगाए?
नहीं जी, मैं ही लगाऊंगी, मुझे कोई नहीं लगाएगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग ड्रामा है जो कि शोबिज़ की दुनिया पर ही है।
ठीक है, आखिर में क्या पैगाम देना चाहेंगी अपने देखने वालों को, अपने चाहने वालों?
अपने देखने वालों को यही मैसेज देना चाहूँगी कि अच्छा काम हो रहा है, आए हमें सपोर्ट करें। एक जो था वो एक लेबल, एक वल्गैरिटी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छे फ़नकार भी हैं, मेहनत करने वाले भी हैं, सबको एक जैसा ना समझें। जो मेहनत करते हैं उनको आके दाद ज़रूर दिया करें। और मैं जो कुछ भी हूँ अपनी आवाम की वजह से हूँ। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने इतना प्यार दिया मुझे।
बहुत शुक्रिया जी। नाजरीन, आपने feroza ali की खूबसूरत और मज़ेदार गुफ्तगू सुनी, जिनका ये कहना है कि वो आज जो भी हैं अपने फैंस की वजह से, उनका यही उनसे दरख्वास्त है, अपील है कि उनके फैंस आएँ, उनका ड्रामा देखें और अगर परफॉर्मेंस अच्छी लगे तो उसको सराहें भी। इसी के साथ मुझे अदाकारा feroza ali के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।